क्लू चलदा ही रहनदा है पर कुछ मौसम जिदा के आज बरसादा मौसम है हिमिनिटी जादा हुंदी है क्लू बहुत जादा फैलदा है एक किसे नहीं हो सकदा है एक उमर दा कोई वे लियाज नहीं करदा और एक तरह दे शुआ शूत पाली बिमारी है कंटीजिस डिजीज है एक पर ही हो जावे तहां पहला तो एक आख पर चुनदा है फिर दूसरी आख पर जानदा है और टोटल ठीक ओनों करीब करीब चार तो शे हफते भी लाग सकते हैं यह जड़ा वाइरल इंफ्रेक्शन है और एक तरह दा आइडिनों वारे सुनदा है जिदा करके होया करदा है एदे वेच अकसर कोई भी दवाई इस ते कम नहीं कर दी है अगर लंबे समय तक करांगे ते आप आनों आखानों और भी नुक्सान हो सकते हैं जिदे काला मोती आए चिटा मोती भी हो सकता है तो इस लिए वेचे जड़ी दवाई तुसी खास दवाई इस्तेमाल करने हैं वो ते डाक्टर दी देख रेक वेची इस्तेमाल करो सश्रेकाल वान इंडिया पंजाबी देख रहे हैं तमाम दर्शकांदा मैं अमन दीप स्वागत करती हैं गाल कर लिए से ता भी दी ता अखा नहीं ता सब कोछ है हा ना क्योंकि इसी कलर भी देख देयां अखा रहा ही सब चीजना सानु नजरी हो दिया ने पर जदो अखा नी कोई प्रॉब्लम सामनी आ जान दी है ता सानु चिंता देविच जड़ा है ऐसी पैजाने है सो अखा दा आजकल फ्लू चड़ा बहुत साथा पैले होया है सारी जानकारी लवांगे सारेणाल दॉक्टर सेंद मजूद ने डॉक्टर साब बहुत स्वागत है तैंक्यू वेरी माच तुसी दा के फ्लू आजकल बहुत पैले है रिली बहुत कॉमन है आजका डॉक्टर साब में जानना चामाँगी कि बरसाती मौसम देवें ची एवला फ्लू होन दा क्योंकि लोकानों बहुत साइगा प्रॉब्लम्स आ रिया ने की लच्छन ने एदे ते फ्लू इस मौसम देवें ची फ्याल दा है नहीं फ्लू कदी भी हो सकता है जदों वी एदे वास्ते आस्टा मौसम होई गाए वाइरस नो ग्रो करना वास्ते वो दों फ्लू हो सकता है प्रू चालदा ही रहनदा है पर कुछ मौसम जिदा कि आज बरसादा मौसम है हमिलिटी जादा हुन दी है टेमपरिचर जादा हुन दी है तेरे बाद से वाइरस नो बदन दा चंगा मौका में दन दा है ते फ्लू बहुत जादा फैल दा है अकसर लोग पहलों कहने है कि मेरे थोड़ी इरिटेशन हुन दी है और लोगानों इरिटेशन काफी जादा हुन दी है और उदेनाल के वरे निगाते भी फरक पहन दा है अच्छा डॉक्टर साब जी में दुसी सारी लच्छन दसी केड़े य शरुवाती लच्छना जो सानू डॉक्टर नो कंसल्ट कर लाना चाहिए जिनना जल्दी हो सके उनना ही जल्दी आप आनो डॉक्टर नो कंसल्ट कर लाना चाहिए ताकि आपना दुआई दा इस्तिमाल करके आप आप एदे नुकसानतों बच सकीए जिदना शुरू दे वेच हल किजिए अगर कर दे विच कैसे लाली आई है या रड़क पेंदी है य जवान सब मों हो जाना है जी एक किसे नहीं हो सगदा है और अक्सर ओ लोग जड़े थोड़े इम्यून कंप्रमाइज होंदें जिदा किसे नों डापटीज होए या और को इसे शिकायत हो जिदा करके तोड़े इम्मुनिटी शीर्दी कर दिया तो वो दे वेच जादा हों और यह एक तरह दे शुआ शूत पाली बिमारी है एक तो दूसरे इंसान नों फैल दी है इस करके एक तो बचन वास से सब तो वदी आतरीका है कि तुसी आवदा बचाओ करो और बचाओ दे वेच की है कि आजकल तुसी आवदी आख नो अपना हाथ बिलकुल ना लगाओ क तो इज़े वथों फॉमाइट यूज करदा है जिदा रुमार हो गए तख्या हो गया या कपड़ा हो गया कोई भी चीज अखन लगा कि करता है तो तुसी आपनी रिट यूज इसतिमाल करोगे और वह इसतिमाल किते हाथ आपने अखन लगाओ कि तो अधर फू हो जाएग अक्सर लोग कहने हैं कि देखन नाड भी वाजने नहीं, देखन नाड नहीं, एदे वास्ते टच वेच आना या संपर्क वेच आना बहुत जरूरी है, अगर तुसी किसे मरीज दे करद वेच, मरीज दे फ्लू है, वदे द्वाई पाक है, दूसरा इंसान करद सदस्द से अजिकल तुसी एतियात हो जदा आपको जदा आपने हतानों साफ करो तुसी आपने हतानों जरूर साफ रखो बार रहतों और अखनों बिल्कुल ना लगाओ, यह तो बचना ही जब तो बड़ी चीज है, अजिए मतलब की इंस्टेंट हो जान दी है वाँ मरीज तो मरीज अजिए मतलब शुआ साथ दी बीमारी तरह है अपर टच कर ना लूंदी है यह ता कि आप आपके से नो हाथ मिलाया उस सबादा अपने अखना लगा ले तो हो सगदा है आपनों नहीं पता को उने डिजीज कर रहे हैं पर हो सगदा हो ने मुरीज जिदे के डिजीज है उन जिदा हादने के दरवाजे दे कुंडे है कि ते जान दे तुसी ना लओ टच करो और खास करें टच करो भी ता आप दिया अखानों हाथ बिल्कुल ना लगाओ ड़ाओ ड़ाओ कई बेरी की हुंदा है जमें अखा दे विच खराश हों दिया या अखा सोच दिया नहीं या पाणी निकल दा खाँ जोता नॉर्मली यसी आई ड्रॉप पालन नेया की यसी इसविच कोई भी आई ड्रॉप यूज कर साकते हैं इंफेक्शन तो यह जड़ा वायल इंफेक्शन है और एक तरन दा आई नो वारे सुन्दा है जिदा करके होया करदा है एदे वेच अक्स सकते हो बाकी कोई भी दवाई तुसी डाक्टर दी देख पाल तो बिना ना इस्तेमाल करो क्योंकि जदो असी दवाई देनने हैं पूरा चेक अप करके ते फिर ही दवाई देनने हैं जड़ी जरूरत चीज दी जरूरत है और ओधे वेच अगसर के वरी स्टीरोड होंदे ह अगर लंबे समय तक करांगे ते आपने अखानों और वी नुक्सान हो सकते हैं जड़ी काला मोती आए चित्टा मोती हो सकता है वेच्छ जड़ी दवाई तुसी खास दवाई इस्तेमाल करने हैं वो ते डाक्टर दी देख रेक पेची ही इस्तेमाल करो वो जदों लेखे अपने आप अपर करनी है तो सिर्फ तुसी एंटिबाइटिक ड्रॉक्स दा इस्तेमाल कर सकते हो और कोई द्वाई ना पाओ सब तो वदिया एदा एक और तरीका है पहली दगाल तुसी अखनों हाथ लगाने ही नहीं है अगर तुसी अपने हाथ तो के साफ पाणी नाड अगर वाइरस होगे तो वाश्राफ हो जावे तो अड़े अखान ना करें किन्ना लंबा जड़ा इंफेक्शन है यह फ्लू रंदा एक परी हो जावे ता पहला तो एक आख पर दूसरी आख पर जानदा और टोटल ठीक और नो करीब करीब चार तो शेह हफते भी लग सकते हं कर दो हफ्ते था लागिए जानदे हं चार तो शेह हफ्ते भीशह सकथ हां सो थोड़ा तसलिक करने चाहिए अकर अक्क नबेश लाली है थोड़ा बत लाड़क फोड़ तो कम चल सकता है पर अगर अगर अखा देविच लाली बहुत ज़्यादा है तो ओदे वेच जड़ा है तो जड़ा ट्रीप्मेंट जड़ा जा सकता है पिशिंट में उने दस्यासी के एंटिबाटिक ड्रॉप से तुसी पाही सकते हो बाकी दौई तुसी आपने आप नहीं करने एड़ाइब देख रिक्वेची करनी है अखान दाक्टर देखे ही तो नहीं दौई ज़ अखर नहीं होंदा पर फिर भी कि एक तरहांदा कॉणियों ते आफेक्षिन हो जिनों सिकेंने नियुमिलर के रिटाइटिस अगर वह हो जावे ते फिर सान्नों इम्मुन सप्रेसिट दवाई भी देने पेंदिये और उन्हों ठीक हो नों मी टाइम लगदा है तो तुसी अगर तो नहीं हो जावे नितकलीब ते अखाने माहा डाक्टर नों जरूर मेलो बहुत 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 शुक्रिया डॉक्तर साब इतमाम जानकारी तो उसे सदेनल सांची गीति थी थी तैंक्यू वेरी मच्च तो एनी डॉक्टर थें जोना ने दस्या कि के में फ्लू जड आंटिबियोटिक ट्रॉप तो इलावा कोई ड्रॉप नहीं पौना और जेकर तुहानों कोई लच्छन नजर आवे तर नाल दी जड़े भी थोड़े कुल डॉक्टर ने अवेलेबल और जड़े अक्खान दे माहर ने उना कुल जाके कंसल्ट जरूर करोना चाहिता है सो जिननी एत्यात हो सके उननी बारतनी चाहिए दिये डॉक्टर साब ने बहुत खूब सूरत चाणकारी सारी नाल सांची कीती फिल हाल दली इनना ही केमरमैन अभी दिनाल मैं आमन दीप वान इंडिया पंचाबी